नमस्ते। आप सभी से अनुरोध है कि कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। आपको ये भी याद दिला दिला देना चाहता हूँ कि हमारा मर्चेंडाइज स्टोर आपना इस समय बहुत सारे ऑप्शंस के साथ, विशेषकर जो बटो बटेंगे तो कटेंगे वाली जो शर्ट्स और हुडीज़, पोलो शर्ट्स इत्यादि वहाँ पर उपलब्ध हैं। उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक देखकर और क्लिक कर सकते हैं। आज मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक बड़ा ही, जिसको मैं कह सकता हूँ कि कुत्सित एक हमला किया, बड़ा ही जिसको हम कह सकते हैं लज्जाजनक है। क्या हमला किया? योगी आदित्यनाथ पर हमला किया। योगी आदित्यनाथ पर हमला करके कि ये संत जो नहीं है, ये संत नहीं है, ये आतंकवादी। साथ में यह भी प्रश्न उठाए कि कैसे जो है वो संत इस तरह की बातें कर सकते हैं। और वैसे तो आप जानते ही हैं कि राहुल गांधी लगातार कहते रहे हैं कि भाई संतों की राजनीति में क्या भूमिका है, ये संत लोग जो हैं ये क्यों नहीं जाते हिमालय की कंदराओं में और यहाँ पर राजनीति क्यों करते हैं, चीफ मिनिस्टर क्यों बने बैठे हैं। अब जो खड़गे ने योगी जी के बारे में कहा उस पर तो मैं बात करूंगा, लेकिन ये जो पहले से बात करते रहते हैं कि भाई संत जो है वो राजनीति में क्या करते हैं, वो आपको सबको याद दिला देना चाहता हूँ कि कल जब ये बात कही जा रही थी तब कल मौलाना आज़ाद, जी हाँ, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जो कि लगभग छः वर्ष तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे थे और भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे, तो कल जो उनका जन्म दिवस था वो शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। जी हाँ, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। अब ये शिक्षा देने वाले जो व्यक्ति थे, अब ये देखिए कि एक मौलाना को जिसने कभी स्कूल का मुंह ना देखा हो उसको कांग्रेस शिक्षा मंत्री बना सकती है, लेकिन गणित में बीएससी किए हुए एक व्यक्ति को जिसने संन्यास धारण कर लिया हो उसको मुख्यमंत्री यदि बना दिया जाए तो ये कांग्रेस पार्टी जो है ये प्रश्न उठा लेती है। इसीलिए कहते हैं ना कि कांग्रेस का हाथ विध्वंसकारियों के साथ, यानी कि देश की सभ्यता को नष्ट करने वालों के साथ में ये मिलेंगे आपको। देश का विभाजन इन्होंने ही करवाया और सारे काम जो उल्टे पुल्टे हो सकते हैं भारत में यही लोग जो है वो सोशलिस्ट राज लाए और उस सोशलिस्ट राज का क्रिया जो क्रियाक्रम है, अंतिम क्रियाक्रम, वो अभी अभी कुछ ही दिनों पहले माननीय उच्चतम न्यायालय ने किया। सारे काम ये करते रहे। और जिस मौलाना को इन्होंने शिक्षा मंत्री बनाया, देखिए मौलाना को शिक्षा मंत्री बनाया, मौलाना को जिसको शिक्षा मंत्री बनाया, उसने कभी, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि उसने कभी स्कूल का मुंह नहीं देखा था। उसकी पैदाइश मक्का की थी। मक्का में वो केवल और केवल मौलानाओं से कुरान उसने पढ़ी और उर्दू की शिक्षा और अरबी की, फ़ारसी की ये शिक्षाएं उसने अपने घर पे हासिल की। कभी कोई यूनिवर्सिटी नहीं गया, कभी कोई कॉलेज नहीं गया और अपने जो है वो मकतूबात लिखता रहा। और मकतूबात में जो उन्होंने लिखे, जो भी हमारे अबुल कलाम साहब जो है, अबुल कलाम आज़ाद, वो जो भी लिखते रहे, अगर उसकी हम पूरी आपको तफसीर सुना दें तो आप सुनकर हैरान रह जाएंगे कि भाई ये अबुल कलाम आज़ाद बोल रहा है या कि अबू बकर बगदादी बोल रहा है। दोनों के जो बातें कह रहे हैं उसमें कोई बहुत अधिक अंतर नहीं है, क्योंकि इन्होंने जो खिलाफत आंदोलन था जिसमें इन्होंने गांधी जी को फंसाया, और वह गांधी जी तो खैर स्वयं विलिंग से थे, तो चूँकि वो तो इस प्रकार के एक कोई मौका ही ढूंढ रहे थे, तो उनके लिए अबुल कलाम आज़ाद जो है वो एक प्रकार के समझ लीजिए कि देवदूत के रूप में आए और वो उनके साथ में बड़े मज़े से फंस गए। फंसना चाहते थे तो फंस गए। तो उस वक्त में ये लिखा करते थे कि साहब कि जो पूरी उम्मत है वो एक है और किसी तुर्की सिपाही के पैर में फंसा हुआ कांटे का दर्द जब तक किसी हिंदुस्तानी मुसलमान के दिल में ना हो तब तक वो मुसलमान नहीं है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। खिलाफत में इनको फंसाया, खिलाफत वाला आंदोलन चलवाया, उसके बाद फिर बहुत नज़दीक हो गए और बड़े मज़े से भाई लोग और भी कहते हैं कि इनको बहुत सारे शौक़ भी थे, पता नहीं किस तरह के मौलाना थे कि और शौकिया भी थे, शौकीन भी थे। खैर वो अलग बात है, वो पर्सनल बात है, नहीं करनी चाहिए। लेकिन जो कुछ उन्होंने अपने शिक्षा मंत्री के कार्यकाल में किया उसकी तो चर्चा वैसे हम पहले कर चुके हैं, यहाँ भी कर देनी समीचीन इसलिए होगी क्योंकि ये ही थे भाई साहब जिन्होंने मुस्लिम लीगियों को एक प्रकार से मैस इंक्लूजन कराया। जी हाँ, एक बड़े पैमाने पर जितने भी लीगी थे उत्तर भारत के, उनको सबको कांग्रेस में शामिल कराया। कांग्रेस का लीगीकरण उसी समय से आरंभ हो गया था। मैंने सुना है, मैंने सुना है आरिफ मोहम्मद खान साहब को कहते हुए कि जो लोग भी कांग्रेस के साथ में जो मुसलमान जुड़े हुए थे वो अलग थलग पड़ गए, क्योंकि उनके पास मुसलमानों के वोट नहीं थे, मुसलमानों के वोट तो लीगियों के पास थे, इसलिए लीगियों को कांग्रेस में शामिल करा लिया गया। ये काम अबुल कलाम आज़ाद ने किया। जो मुसलमान जाना चाहते थे पाकिस्तान, जी हाँ, जैसा कि आपको पता है कि मुसलमानों ने यहाँ जो भारत के मुसलमान हैं, जो वर्तमान भारत है, यहाँ रहने वाले जो मुसलमान हैं, उन्होंने ही पाकिस्तान बनवाया।
जो लोग पंजाब में और सिंध में और यहाँ बंगाल में रहते थे उन्होंने नहीं बनवाया। ये यूपी, सीपी, बॉम्बे, मद्रास, ये लोग जो थे इन्होंने पाकिस्तान बनवाया। और बाद में अबुल कलाम आज़ाद ने एक विशेष अभियान चलाकर नेहरू के साथ इनको यहीं रोक लिया। है ना जोरदार बात। और अब माननीय मल्लिकार्जुन खड़गे कह रहे हैं कि संतों को क्या कार्य है राजनीति से। खड़गे कह रहे हैं कि ये आतंकवादी हैं। क्यों हैं? क्योंकि उन्होंने नारा दे दिया कि बटेंगे तो कटेंगे। अब भाई देखिए, ये कांग्रेस की पुरानी नेहरूवादी नीति है और वो नेहरूवादी नीति ये थी कि भाई मुसलमानों को तो एक रखो, मुसलमानों को कहो कि भाई तुम सब एक रहो, तुम्हारा वोट इधर उधर नहीं होना चाहिए, तुम्हारा वोट एक ही जगह पड़ना चाहिए, तो मुसलमानों एक रहो। और बाकियों को कि भाई तुम सारे के सारे जो है वो बटो, अलग अलग बटो, जातियों में बटो, क्षेत्रों में बटो, भाषा के आधार पर बटो। भाषाई आधार पर उन्होंने पूरे भारत का पुनर्गठन कर दिया। तो जो भाषाई आधार पे जो विभाजन के बीज थे वो भी बो दिए। यानी पहले पाकिस्तान से और भारत का विभाजन किया, उसके बाद फिर यहाँ पर पूरी तरह से जो पहले से हिंदू मुसलमान विभाजन अंग्रेज़ों ने किया था उसको यहाँ पर पुष्ट किया और उसके बाद फिर क्षेत्रवार विभाजन कर दिया, भाषावार विभाजन कर दिया। यानी कोई भी ऐसा कार्य नहीं छोड़ा विभाजन में जो रह जाता। और आतंकवादी कौन है? जो ये कह रहा है कि सब लोग एक रहो, बटेंगे तो कटेंगे, united we stand divided we fall. तो भाई हिंदुओं को एक रहने में यदि कोई आह्वान करता है तो गलत काम करता है। अच्छा, उन्होंने तो हिंदू भी नहीं कहा, उनका बटेंगे तो कटेंगे, बटेंगे तो कटेगा का मतलब है कि भैया तुम जो जातियों में ना बटो। अब ये काम तो महात्मा गांधी भी किया करते थे, तथाकथित महात्मा, लेकिन जिनका नाम जो है वो ये कांग्रेसी और ये राहुल गांधी और ये खड़गे साहब ये रोज़ लिया करते थे, दस बार पानी पी पी के लेते हैं और लिया करते थे, वो तो यही कहते थे कि भाई हम सबको एक रहना चाहिए। एक रहेंगे ना, क्या दिक्कत है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, इनको एक नहीं रहना चाहिए, हाँ एक ये जो छोटा सा एक ये टुकड़ा है ये एक रहना चाहिए और ये एक होके इनको बाकियों को अलग-अलग करके और इनकी बैंड बजा देनी चाहिए और सत्ता जो है अपने हाथ में कर लेनी चाहिए। तो भाई ये जो बटेंगे जो कटेंगा का नारा है, ये सामाजिक नारा है, ये राष्ट्रीय नारा है, ये हमारी अस्मिता का नारा है, ये देश का नारा है, ये राष्ट्र का नारा है, ये राजनीतिक नारा नहीं है। यहीं पर मल्लिकार्जुन खड़गे जी बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं। फिर वो कह रहे हैं भाई आतंकी नारा, यानी आतंकी नारा कैसे हो गया?
आप इससे आतंकित हो रहे हैं? आप यदि इससे आतंकित हो रहे हैं भाई, तो फिर आप अपनी आतंकवाद की परिभाषा जो है कोई नई गढ़ लीजिए, क्योंकि जो दूसरे जो आतंक करने वाले हैं, जो आपके वोटर हैं, वो इस तरह से आतंकित नहीं करते। वो आतंकित करते हैं छुड़े से, चापड़ से, पत्थर से, तमंचे से, गोली से, बंदूक से, और अक्सर तो ए के फोर्टी सेवन से भी करते हैं, आर पी जी का भी उपयोग करते हैं। भी देख लीजिए जम्मू कश्मीर में कौन कर रहा है। तो भाई आतंकवाद को इस प्रकार से आप हल्के तरीके से उपयोग में लाकर आपने राजनीतिक मर्यादा तो नष्ट की ही है। और मैं ये उचित समझता हूँ कि ये जो इन्होंने कहा है ये पूरी तरह से संविधान का उल्लंघन है, क्योंकि संविधान में किसी को फ्री स्पीच के नाम पर हेट स्पीच करने की भी अनुमति नहीं है। हेट स्पीच जो है संविधान के धारा 19 टू में प्रतिबंधित है। जी हाँ, 19 वन ए में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है और 19 टू का जो ए है उसमें ये दिए हुए हैं रेस्ट्रिक्शंस, और उसमें ये है कि साहब आप इसका उपयोग जो है वो किसी दूसरे के आप डिफेमेशन के लिए, मानहानि के लिए या किसी के मानमर्दन के लिए नहीं कर सकते। आ गया आपकी समझ में मल्लिकार्जुन खड़गे जी? नहीं समझ में आया तो आप जानते हैं, आप तो करते ही रहते हैं। कल तो आपने, आपने और आपकी पार्टी ने तो Supreme Court Chief Justice of India के जो शपथ ग्रहण समारोह था उसका ही बायकॉट कर दिया। तो अब और आपसे किस तरह की समझदारी की आशा की जाए? अब आप जो है ये आतंकवाद की परिभाषा और संतों की जो बात करते हैं उसको ज़रा आपके जो मौलाना साहब जो शिक्षा मंत्री थे उनसे तुलना करके फिर अपने लोगों को ठीक से बताइए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।